कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना। ये सामाजिक विचारधारा है कि लोग आपको आपके कार्य के प्रति हमेशा हतोत्साहित करते हैं, लेकिन उसी हतोत्साह को उत्साह में बदलने की प्रक्रिया Nishantgyan आपके साथ करता है। उसी हतोत्साहित व्यक्ति को उत्साहित करके एक सफल इंसान बनाने का मार्ग हम प्रशस्त करते हैं। नमस्कार मित्रों, मैं nitinupadhyay स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन इंस्टीट्यूट Nishantgyan के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। बहुत बहुत स्वागत है मित्रों। मैंने पहले भी बताया था, कल मैंने एक वीडियो डाला था, उस वीडियो में मैंने बताया था कि मैं आपको सिंधु घाटी सभ्यता UPPET के सिलेबस पर आधारित एक एक वीडियो देने का मैं प्रयास करूं करके UPPET के प्रत्येक सब्जेक्ट पर। अब सब्जेक्ट की बात इस वजह से मैं कह रहा हूं क्योंकि UPPET के सिलेबस पर आधारित एक एक वीडियो मैंने आपको देने का प्रयत्न करूंगा। जितना मेरे अंदर सामर्थ्य है मैं आपके लिए करने का प्रयास करूंगा। मैंने पहले भी कहा था कि मैं आपको बिल्कुल क्रीम देने का प्रयास करूंगा। यहां पर कोई भी आपको अनाप शनाप चीज़ें नहीं दी जाएंगी। जो चीज़ें हैं वो बिल्कुल और बिल्कुल परीक्षोपयोगी होने वाली है, अर्थात वन लाइनर होगी और वन लाइनर में भी ऐसी चीज़ें होंगी जो आपके परीक्षा के लिए बेहद ही जरूरी हो जाएंगे। चलिए आज हम बात करते हैं सिंधु घाटी सभ्यता की। वीडियो बनाने में मुझे थोड़ी सी दिक्कत आ रही है, बंद कमरे में वीडियो बना रहा हूं, गर्मी है, पंखा चलाने का प्रयास किया जा रहा है लेकिन पंखा चल नहीं पा रहा है, ठीक है। तो थोड़ी सी तकलीफ मुझे अगर है तो आप लोग मेरी तकलीफों को समझ करके वीडियो को शेयर कर सकते हैं। आइए चलिए हम बात करते हैं सिंधु घाटी सभ्यता की। सबसे पहले मैं आपको बता दूं इसे सिंधु घाटी सभ्यता क्यों कहा जाता है। इसे सिंधु घाटी सभ्यता इस वजह से कहा जाता है क्योंकि जब खोजों का खोजों का प्रचलन शुरू होता है, कई स्थल खोजे जाते हैं, तो ज़्यादातर स्थल सिंधु नदी के किनारे मिलते हैं। इसी वजह से इस सभ्यता को सिंधु घाटी सभ्यता के नाम से जाना जाता है। इस चीज़ को आप कंठस्थ कर लीजिएगा कि सिंधु घाटी सभ्यता क्यों कहा जाता है। उसके बाद इस सभ्यता को आद्य ऐतिहासिक सभ्यता कहा जाता है। अब इस सभ्यता को आद्य ऐतिहासिक सभ्यता क्यों कहा जाता है उसे भी ध्यान रखिएगा। आद्य ऐतिहासिक का मतलब होता है ऐसी सभ्यता, ऐसे इतिहास जो हमें, हमारे लिए जो है पुरातात्विक साक्ष्य के साथ साथ ऐसे साक्ष्य पत्थर हो, पहाड़ हो, उसके साथ साथ हमें कुछ लिखित चीज़ें भी प्राप्त हो जाएं, लेकिन उस लिखित चीज़ों को पढ़ा न जा सके, उसे कहा जाता है आद्य ऐतिहासिक सभ्यता। लिखित साक्ष्यों को जहां पर पढ़ा नहीं जा सकता है लेकिन वो प्राप्त हो, पाषाण पुरातात्विक साक्ष्य भी प्राप्त हो, ऐसी सभ्यता को आद्य ऐतिहासिक सभ्यता के नाम से जाना जाता है। हड़प्पा सभ्यता या सिंधु घाटी सभ्यता में जितने भी हमें लिखित साक्ष्य मिले हैं उन लिखित साक्ष्यों को आज तक हमारे वैज्ञानिक पढ़ने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन आज तक इस पढ़ाई में सफल नहीं हुए हैं। इसी वजह से इसे क्या कहा जाता है, आद्य ऐतिहासिक सभ्यता। हमें जो कुछ भी जानकारी है हम एक अनुमान लगाते हैं, पुरातात्विक जो स्थल प्राप्त हुए हैं, पुरातात्विक जो पदार्थ प्राप्त हुए हैं, हम उसी से एक अनुमान लगाते हैं, ठीक है। आद्य ऐतिहासिक के बारे में आप जान चुके होंगे।
उसके बाद इसके खोजों का एक काल शुरू होता है, लोग खोजना शुरू करते हैं। खोजने का मतलब क्या है, कोई चीज़ जो पृथ्वी के अंदर दबी हुई है उस चीज़ को एकाएक तो नहीं खोजा जा सकता है। इसके खोजने की जो प्रक्रिया है, कभी किसी को अचानक से कोई चीज़ टीला सा दिख गया तो लोगों ने अनुमान लगाया जब टीला सा मिला है तो यहाँ कोई नीचे कुछ होगा, तो उसे खुदाई की गई तो एक बड़ा सा स्थल मिलना प्रारंभ हो गया। और जब बड़ा सा स्थल मिलना प्रारंभ हो गया तो उसके लिए सरकार ने भी साथ दिया और आज हमारे सामने पूरी सिंधु घाटी सभ्यता आपके सामने है। चलिए, सबसे पहले जो प्रयास किया गया था ये बिल्कुल क्रीम है। 1826 में चार्ल्स मैसन ने इसके खोज का प्रयास किया था। उस समय तत्कालीन समय में हमारे देश में भारत पाकिस्तान का बंटवारा नहीं हुआ था। भारत पाकिस्तान एक हिंद होता था, एक हिंदुस्तान होता था, पाकिस्तान हमारा ही एक भाग हुआ करता था और उस समय हम जो है अंग्रेजों के गुलाम हुआ करते थे। तो उस समय चार्ल्स मैसन के द्वारा सबसे पहले इसकी खोज का प्रयास किया गया था। दूसरा पॉइंट हमने लिखा है, उसके बाद इस खोज का प्रयास काफी दिनों तक चलता रहता है। 1921 में 1921 में एक एक पुरातात्विक खोजकर्ता होते हैं जिनका नाम होता है जॉन मार्शल। जॉन मार्शल के नेतृत्व में इसकी खोज का जो श्रृंखला होती है वो आगे बढ़ाई जाती है। और दो व्यक्ति बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम, नाम आता है। एक आता है हड़प्पा। जो हड़प्पा नगर था, यह हड़प्पा जो स्थल था यह सिंधु घाटी सभ्यता में खोजी जाने वाली सबसे पहला स्थल था। अगर आपसे पूछा जाए कि हड़प्पा सभ्यता इसे क्यों कहा जाता है, इसे इस वजह से हड़प्पा सभ्यता कहा जाता है क्योंकि सिंधु घाटी सभ्यता में सबसे पहले खोजा जाने वाला स्थल क्या था, हड़प्पा सभ्यता था। इस वजह से इस हड़प्पा सिंधु घाटी सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता भी कहा जाता है। हड़प्पा की खोज दयाराम साहनी ने 1921 में किया था। कब किया था? 1921 में हड़प्पा की खोज दयाराम साहनी ने किया था। और आपसे ज्यादातर क्वेश्चन पूछा जाता है किस नदी के किनारे हड़प्पा सभ्यता है, तो रावी नदी के किनारे है। और कभी-कभी क्वेश्चन आपको बिल्कुल ही मिस मिसयूज कर देता है, मिसफ्यूज कर देता है आपके दिमाग को। जब आपको पता चलता है, आपसे पूछा जाता है हड़प्पा किस नदी के किनारे है, आपने सिंधु घाटी सभ्यता पढ़ा है तो आप डायरेक्टली लगा देते हैं हड़प्पा सिंधु नदी के किनारे है, लेकिन नहीं, हड़प्पा सभ्यता हड़प्पा स्थल रावी नदी के किनारे है, ध्यान रखिए। मोहनजोदड़ो की खोज किसने किया था? राखाल दास बनर्जी ने किया था। और इसी मोहनजोदड़ो की खोज कब हुआ था? इसके एक साल पहले 1922 में मोहनजोदड़ो की खोज हुआ था, ठीक है। और राखाल दास बनर्जी एक ऐसे पुरातात्विक खोजकर्ता थे जिन्होंने इस सभ्यता को द्रविड़ सभ्यता भी कहा था, ठीक है। तो क्वेश्चन आता है राखाल दास बनर्जी ने इस सभ्यता को क्या कहा था? द्रविड़ों की सभ्यता कहा था। और दयाराम साहनी ने हड़प्पा की खोज की थी, रावी नदी के तट पर हड़प्पा है, ध्यान रखिएगा। मोहनजोदड़ो किस नदी के किनारे खोजा गया था? सिंधु नदी के किनारे खोजा गया था। और मोहनजोदड़ो जो है पाकिस्तान में था, ठीक है। चलिए अब इसके काल की बात करते हैं। हड़प्पा सभ्यता का काल क्या रहा होगा, हड़प्पा सभ्यता कब हमारे देश में निवास कर रही होगी? तो काफी विद्वानों ने इस पे इस पे लेकर के मतभेद ज्यादा है, लेकिन जो मुख्य रूप से माना जाता है इसकी ईस्वी, यह 2300 से लेकर के 1700 ईस्वी में पूर्व माना जाता है कि इसका मुख्य काल जो है 2300 से लेकर के 1700 ईस्वी पूर्व रहा होगा, ठीक है।
आगे हम बात करते हैं, सभ्यता को कुछ लोगों ने विदेशी सभ्यता कहने का प्रयास किया, उनमें से मार्शल और व्हीलर, ध्यान रखिएगा मार्शल और व्हीलर प्रमुख थे। इन्होंने इस सभ्यता को सुमेरियन सभ्यता भी कहा था। जो विदेशी वैज्ञानिक होते थे, विदेशी पुरातात्विक साक्ष्यकर्ता होते थे, वह जो है विदेश से इसका अटैचमेंट दिखाते थे। जो भारतीय होते थे वो भारतीयों से अटैचमेंट दिखाते थे, ठीक है। तो मार्शल और व्हीलर ने इसे जो है सुमेरियन सभ्यता कह करके पुकारा था। आगे बात करते हैं, यह सभ्यता कैसी सभ्यता थी? तो यह सभ्यता जो सिंधु घाटी सभ्यता थी, यह एक नगरीय सभ्यता थी। इसमें जो है कच पक्के ईंटों के मकान पाए जाते थे। आज की जो व्यवस्था आप नगरों में देखते हैं, ठीक सेम वैसी ही व्यवस्था सिंधु घाटी सभ्यता में थी। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग बिल्कुल ही सुव्यवस्थित थे, नगरी नगरीय थे। वो लोग जो है एक तरीके से शहरी थे, ठीक है। पक्के मकानों में रहते थे, पंखे का भी प्रयोग करते थे, वो जो है नालियों का प्रयोग करते थे, यहाँ तक कि शौचालय का भी वो लोग प्रयोग करते थे, ठीक है। आगे हम बात करते हैं, इसे कांस्य युगीन सभ्यता भी कहा जाता है। इसे कांस्य युगीन सभ्यता क्यों कहा जाता है? क्योंकि इस समय तक तांबा और टिन के मेल से कांसा बनता है, ठीक है। कभी कभी क्वेश्चन आता है कांसा किसके किसके मेल से बनता है? तांबा और टिन के मेल से कांसा बनता है, ठीक है। तो तांबा और टिन के मेल से कांस्य कांस कांसा बनता है और इसी कांसे के कारण इसे कांस्य युगीन सभ्यता भी कहा जाता है, ठीक है। इतने ही चीजें आपको ऑथेंटिकेट करके दिया गया है, मैंने जितनी चीजें बोला है ये चीजें आपके लिए बेहद ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आगे हम बात करते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता के जब स्थलों का खोज प्रारंभ होता है तो ये वर्तमान भारत का स्वरूप किसी तरीके से मैंने रफली मैप बनाया है, इस मैप को देखिएगा। सबसे पश्चिमी दिशा में बलूचिस्तान में सुतका गेडोर, क्या है? सुतका गेडोर, दास्क नदी के तट पर सुतका गेडोर की खोज होती है बलूचिस्तान में। उसके बाद सबसे उत्तरी अगर स्थल बताया जाए तो मादा है, क्या है? मादा है, जो जम्मू कश्मीर में स्थित है और यह किस नदी के तट पर है? चिनाब नदी के तट पर। उसके बाद सबसे पूर्वी नगर की बात की जाए तो आलमगीरपुर है। आलमगीरपुर कहाँ है? उत्तर प्रदेश में है, जो किस नदी के तट पर है? तो हिंडन नदी के तट पर है। उसके बाद सबसे दक्षिणी तट की बात की जाए, सबसे दक्षिणी तट दायमाबाद है, जो दायमाबाद कहाँ पर स्थित है? तो महाराष्ट्र में स्थित है और किस नदी के तट पर स्थित है? तो आप कह सकते हैं गोदावरी नदी के तट पर स्थित है, लेकिन गोदावरी नदी की एक छोटी सी कोई सहायक नदी है जिसका नामोल्लेख नहीं हुआ है, वो गोदावरी नदी के एक छोटी सहायक नदी के तट पर दायमाबाद स्थित है, जो कि महाराष्ट्र में है, ठीक है। तो इस तरीके से कैसे याद करेंगे? सबसे पश्चिमी स्थल सुतका गेडोर बलूचिस्तान में दास्क नदी के तट पर। सबसे उत्तरी स्थल मादा है जम्मू कश्मीर में चिनाब नदी के तट पर। सबसे पूर्वी स्थल आलमगीरपुर हिंडन नदी के तट पर उत्तर प्रदेश में। सबसे दक्षिणी स्थल दायमाबाद, दायमाबाद है, महाराष्ट्र में है, और किस नदी के तट पर है? गोदावरी के सहायक नदी पर। ठीक है, ये स्थलों के बारे में भी कभी-कभी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, कौन सा स्थल सबसे पूर्वी, सबसे पश्चिमी, सबसे उत्तरी, सबसे दक्षिणी। और आप जब इन स्थलों को मिलाएंगे, इसकी चौहद्दी जब बनाएंगे तो इसकी चौहद्दी जो है एक त्रिभुजाकार चौहद्दी बनती है। इसी वजह से इस सभ्यता को जो है त्रिभुजाकार स्थल कहा जाता है, इसे पिरामिडाकार भी बोल दिया जाता है। ठीक है, अगर बात की जाए इसकी लंबाई चौड़ाई की, तो जब पूरब से पश्चिम को मिलाएंगे तो 1600 किलोमीटर के लगभग है, और जब उत्तर से दक्षिण को मिलाते हैं तो यह 1400 किलोमीटर के लगभग है। ठीक है, काफ़ी किताबों में अलग-अलग दिया गया है, लेकिन नॉर्मली इसे यही कहा जाता है, पूरब से पश्चिम में 1600 किलोमीटर, उत्तर से दक्षिण में 1400 किलोमीटर। और यह किस आकार का है? त्रिभुजाकार आकार का है। आपसे कभी-कभी क्वेश्चन यह भी पूछा जाता है कि सिंधु घाटी सभ्यता के स्थल किस देश में प्राप्त नहीं हुए थे। आपसे तीन स्थल, तीन देशों में इसके स्थल प्राप्त हुए थे। कौन-कौन से हैं? अफगानिस्तान है, पाकिस्तान है, भारत है। इसमें से कोई दूसरा देश दे देगा, जैसे मिस्र दे दिया, इराक दे दिया। ठीक है, अगर आपसे पूछा जाए अफगानिस्तान में केवल दो स्थल प्राप्त हुए थे, वो थे, एक था सुतोगोई, एक था मुंडीकाक। ठीक है, बहुत ही आसानी से आप याद रखिएगा, अफगानिस्तान में दो स्थल, सुतोगोई और मुंडीकाक। ठीक है, पाकिस्तान में जो मुख्य का, वैसे तो काफी स्थल प्राप्त हुए हैं, अभी तक जो है 2000 से ऊपर स्थल खोजे जा चुके हैं, लेकिन परीक्षा के दृष्टि से जो इंपॉर्टेंट है वही आपको पढ़ना है, क्योंकि आपको वैज्ञानिक नहीं, आपको एक सफल इंसान बनना है। ठीक है, आपको सफल होकर के अपने माता-पिता और परिवार का नाम रोशन करना है। एक नौकरी की आवश्यकता हमें और आपको है, तो उसके लिए प्रयासरत रहिए, वैज्ञानिक बनने की दृष्टि से नहीं। पाकिस्तान में मोहनजोदड़ो, चन्हूदड़ो और कोटदीजी, ठीक है, ये तीन स्थल पढ़ने जरूरी हैं, मोहनजोदड़ो, चन्हूदड़ो और कोटदी, कोटदीजी। और भारत के जो स्थल हैं इसके लिए हम जो है स्पेशल एक चार्ट बनाते हैं, जिससे आप सभी स्थलों की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, इस चीज़ों को अगर आपको नहीं या एक बार में याद होता है, दोबारा वीडियो को देखिए, बिल्कुल समझ में आ जाएगा। प्राचीन काल में जो सभ्यताएं होती थी, किसी भी सभ्यता को आप पढ़ेंगे, हो चाहे सुमेरियन सभ्यता हो, चाहे मेसोपोटामिया की सभ्यता हो, चाहे सिंधु घाटी सभ्यता हो, चाहे चीन की सभ्यता हो, कोई भी सभ्यता आप पढ़ेंगे तो सभ्यताएं जो है किसी नदी के किनारे ही पाई गई। क्यों? क्योंकि उस समय जो है नलकूप की व्यवस्था नहीं थी, लोग अपने पानी की व्यवस्था वहीं पर वहीं पर रहने की व्यवस्था करते थे जहां पर उनके और उनके पशुओं के लिए पानी मिल जाए। ठीक है, चलिए आगे हम बात करते हैं अब ये सभ्यताएं कहां कहां पर पाई गई।
अब सबसे पहले हम आपको बता चुके हैं कि भारत, पाकिस्तान और अफगानिस्तान ऐसे तीन देश थे जहां पर स्थल प्राप्त हुए हैं। आपसे क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है कौन से स्थल कहां पे पाए गए हैं। तो मैंने पहले भी बताया था अफगानिस्तान में तीन दो स्थल इंपॉर्टेंट है और दो ही स्थल पाए भी गए थे। एक है सुतगोई और एक है मुंडीकाक। सुतगोई मुंडीकाक, सुतगोई मुंडीकाक अफगानिस्तान में पाए गए हैं, ठीक है, इसे आप ध्यान रखिएगा। चलिए उसके बाद हम बात करते हैं जो पाकिस्तान के स्थल हैं। पाकिस्तान में लगभग 900 से 1000, 900 से 1200 स्थल प्राप्त हुए हैं पाकिस्तान में। लेकिन जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए है मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो को मृतकों का टीला भी कहा जाता है। आ, आ, आगे जो है मैं एक चार्ट आपको दूंगा जिसमें जो है मोहनजोदड़ो को क्या कहा जाता है, ये कहाँ से मिला है, इसमें क्या क्या खामियां हैं उसे मैं बताऊंगा। लेकिन पाकिस्तान में मोहनजोदड़ो है, एक है चन्हूदड़ो, एक है कोटदीजी। ये तीनों स्थल जो है सिंधु नदी के किनारे प्राप्त हुए हैं, ठीक है। जो सिंधु नदी है उसी सिंधु नदी के किनारे ये तीनों स्थल प्राप्त हुए हैं, ध्यान रखिएगा। मोहनजोदड़ो, चन्हूदड़ो और कोटदीजी सिंधु नदी के किनारे हैं। आगे हम बात करते हैं जो भारत है। भारत क्योंकि आप भारतीय हैं और भारत का भारतीय परीक्षा दे रहे हैं तो ज़्यादातर आपसे जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो भारत के स्थल से ही पूछे जाएंगे, ठीक है। <clears throat> तो आप सभी लोग जानते हैं भारत का जो सबसे पूर्वी स्थल है वह है, सबसे उत्तरी स्थल है वह है मादा, जो कि चिनाब नदी के तट पर स्थित था, जो कि जम्मू कश्मीर में है, अभी ये मैंने आपसे बताया। उसके बाद जो पंजाब प्रांत है, पंजाब प्रांत में दो सबसे इंपॉर्टेंट स्थल प्राप्त हुए हैं, एक है रोपड़, एक है संघोल। रोपड़ और संघोल कहाँ से प्राप्त हुए हैं? पंजाब प्रांत से प्राप्त हुए हैं। हरियाणा की बात की जाए तो हरियाणा के तीन स्थल प्राप्त हुए हैं, एक है बनवाली, एक है राखीगढ़ी, एक है भगवानपुरा, ठीक है। बनवाली, राखीगढ़ी, भगवानपुरा, बनवाली, राखीगढ़ी, भगवानपुरा कहाँ से प्राप्त हुए हैं? हरियाणा से प्राप्त हुए हैं। अब बनवाली में क्या क्या मिला है जो इंपॉर्टेंट है? मिट्टी के हल। मिट्टी के हल कहाँ से मिले हैं? बनवाली से मिले हैं, ठीक है। उसके बाद राखीगढ़ी की बात की जाए तो राखीगढ़ी के लिए जो इंपॉर्टेंट है वह है, यह भारत में स्थित सबसे बड़ा स्थल है। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि भारत में स्थित सबसे बड़ा स्थल कौन सा है, तो राखीगढ़ी है। आगे भगवानपुरा के बारे में कोई स्पेशल डिटेल नहीं है जिसे आपके लिए जानना आवश्यक हो। आगे बात करते हैं राजस्थान की, तो राजस्थान में जो है कालीबंगा मिला था, जिससे बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है। उसके बाद एक स्थल मिला था बालाथल। कालीबंगा और बालाथल जो है कहाँ से मिला था? तो राजस्थान से मिला था। कालीबंगा के जो अवशेष हैं बहुत ही बार पूछे गए हैं। कालीबंगा से काली रंग की चूड़ियां मिली हैं। कालीबंगा से जूते खेतों के अवशेष मिले हैं, क्योंकि वहां पर जो हल चलाए गए हैं, हल के निशान, ध्यान रखिएगा, हल के जो निशान है वो कहाँ से मिले हैं? कालीबंगा से। लेकिन जो मिट्टी के हल बनाए गए हैं, मिट्टी के हल का जो प्रतिरूप मूर्ति बनाई गई है वह बनवाली से मिली है, ध्यान रखिएगा इस चीज को। जूते खेत के निशान कालीबंगा से, काली चूड़िया कालीबंगा से, और एक अग्निकुंड है, अग्निकुंड जहां पे हवन किया जाता है उस हवन का जो अग्निकुंड होता है वह भी कालीबंगा से प्राप्त हुआ है, ठीक है। और बालाथल से कोई स्पेशल आपके लिए पढ़ने लायक नहीं है जो कि आपकी परीक्षा में आए। ये चीज़ें आपकी परीक्षाओं में यूपी ट्रिपल एस सी में, UPP में कई बार पूछी जा चुकी हैं।
उत्तर प्रदेश आप सभी लोग जानते हैं, उत्तर प्रदेश सबसे पूर्वी स्थल है सिंधु घाटी सभ्यता की। यह आलमगीरपुर में स्थित है। उत्तर प्रदेश के आलमगीरपुर में, आलमगीरपुर में हिंडन नदी के किनारे स्थित है, ठीक है। तो बड़गांव और आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश में स्थित है। आलमगीरपुर इंपॉर्टेंट है क्योंकि सबसे पूरब में स्थित है, हिंडन नदी के तट पर स्थित है, तो बड़गांव भी याद रखिएगा आप लोग। आगे हम बात करते हैं महाराष्ट्र के बारे में। तो आप सभी लोग जानते हैं महाराष्ट्र सबसे दक्षिणी स्थल है और महाराष्ट्र का कौन सा है, दाइमाबाद है। तो दाइमाबाद किस नदी के किनारे स्थित है, तो गोदावरी की एक सहायक नदी है, उसके किनारे जो है दाइमाबाद स्थित है। आगे बात करते हैं गुजरात की। तो गुजरात में जो तीन चार, गुजरात में सबसे ज़्यादा स्थल पाए गए हैं, लेकिन गुजरात में जो इंपॉर्टेंट स्थल है उसके बारे में आप जानकारी रखिएगा। लोथल से जो है एक लोथल है और इस लोथल से बंदरगाह प्राप्त हुए थे। जहाज़ों की गोदी, जहाज़ों का एक गोदी, गोदी मतलब बंदरगाह, जहाज़ों के लिए बंदरगाह मिला है। बंदरगाह कहां पर मिला है, लोथल में। कहां पर है, गुजरात में, ठीक है। आगे धौलावीरा है, धौलावीरा में लकड़ी की नालियां प्राप्त हुई हैं। जो नालियां बनाई गई हैं और लकड़ी की नालियां हैं, ध्यान रखिएगा, इतने वो लोग आगे थे जितने कि आज हमारे देश के वर्तमान के शहर इतने इतने ज़्यादा विस्तृत नहीं थे, अर्थात इतने ज़्यादा सभ्य नहीं थे जितने लोग सिंधु घाटी सभ्यता के लोग सभ्य थे। तो लकड़ी की नालियां धौलावीरा में प्राप्त हुई हैं। सुतकोटदा एक स्थल है, सुतकोटदा में जो है सुतकोटदा, ध्यान रखिएगा, सुतकोटदा गुजरात में स्थित है। यहाँ पे जो है घोड़े के अवशेष मिले हैं, अर्थात इत, इत, इतना माना जाता है कि घोड़े के अवशेष अगर मिले हैं तो ये लोग घोड़े से जरूर परिचित रहे होंगे। पूरे स्थल में, मतलब पूरे सिंधु घाटी सभ्यता में तो नहीं प्रचलित था घोड़ा, लेकिन बंदरगाहों पर घोड़े जो है विदेश से मंगाए जाते थे। और अगर बंदरगाह है तो ध्यान रखिएगा यहाँ पे विदेशी व्यापार भी होता रहा होगा, और जो विदेशी व्यापार होता था तो घोड़े के अवशेष अगर मिले हैं तो लोग घोड़े का भी प्रयोग करते थे। तो घोड़े का घोड़े का जो अवशेष मिला है सुतकोटदा में मिला है, ध्यान रखिएगा। रंगपुर में चावल के अवशेष प्राप्त हुए हैं, ठीक है, रंगपुर में चावल के अवशेष प्राप्त हुए हैं। अब चावल के अवशेष में चावल की भूसी प्राप्त हुई है। जो धान को कूटा जाता है, कूटने के बाद जो भूसी निकलती है वह भूसी मिली है। अगर भूसी मिली है तो इसका मतलब है ये लोग चावल से भी परिचित रहे होंगे, ठीक है। आगे बात की जाती है गुजरात में ही एक भगत राव स्थान है, भगत राव भी प्राप्त हुआ है। गुजरात से ही एक रोजदी नामक स्थान है, यह भी प्राप्त हुआ है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं जो भारत से संबंधित स्थल थे उसे आप याद किए होंगे। पाकिस्तान से तीन स्थल मैंने याद कराया, मोहनजोदड़ो, चन्हूदड़ो और कोटदीजी सिंधु नदी के किनारे स्थित है। भारत में जो है सबसे उत्तरी स्थल मादा जम्मू कश्मीर में चिनाब नदी के किनारे है। पंजाब में रोपड़ और संघोल पाया जाता है। हरियाणा में बनवाली, राखी घड़ी और भगवानपुरा है। बनवाली में मिट्टी के हल पाए गए हैं। राखी घड़ी भारत का, भारत के स्थलों में सबसे बड़ा स्थल है सिंधु घाटी का। राजस्थान में जो है कालीबंगा और बालाथल आपके लिए इंपॉर्टेंट है। कालीबंगा में कालीबंगा, काली चूड़ियाँ, जुते हुए खेत, जुते हुए खेत कालीबंगा में, अग्निकुंड कालीबंगा में। उसके बाद उत्तर प्रदेश की बात की जाए सबसे पूर्वी स्थल है। उत्तर प्रदेश में आलमगीरपुर और बड़गांव प्राप्त हुआ है। आलमगीरपुर उत्तर सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे पूर्वी स्थल है। हिंडन नदी के तट पर स्थित, इसे आप जानते होंगे। महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के मुंबई जो मुंबई से सटा एरिया है, उस एरिया में दायमाबाद मिलता है। दायमाबाद किस नदी के किनारे स्थित है? तो गोदावरी नदी के किनारे स्थित है। गोदावरी नदी की एक सहायक नदी, लेकिन गोदावरी नदी आप कह सकते हैं। गुजरात की बात की जाए तो गुजरात उस समय जो है बिल्कुल ही समुद्र के किनारा वाला एरिया हुआ करता था, ठीक है। तो लोथल, धौलावीरा और सुतकोटदा वहां पर मिला है। लोथल से जो है बंदरगाह की प्राप्ति हुई है, वहां पे कुछ जहाज भी, जहाजों के अवशेष प्राप्त हुए हैं। धौलावीरा में लकड़ी की नालियां प्राप्त हुई हैं। सुतकोटदा में घोड़े के अवशेष प्राप्त हुए हैं। रंगपुर में चावल की भूसी मिली है, अर्थात सिंधु घाटी सभ्यता के लोग चावल से भी परिचित रहे होंगे। भगत राव और रोचदी जो है गुजरात से ही प्राप्त हुआ है। आगे हम अब आपके लिए जो अन्य चीज़ें हैं, जो व्यवस्थित चीज़ें हैं, जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, उसकी भी मैं बात कर लेता हूँ। कुछ प्रमुख स्थल हैं जिसके बारे में आपको जानना आवश्यक है। यह किस नदी के किनारे स्थित है और यहाँ पर क्या-क्या चीज़ें पाई गई हैं, उसके लिए मैंने एक चार्ट बनाया है और इस चार्ट के माध्यम से आप इसे समझने का प्रयास करिएगा। अगर आप लोग इसे लिखते हैं तो आप और ज़्यादा अच्छी स्थिति में होंगे। बिल्कुल सबसे पहले जो स्थल खोजा गया था सिंधु घाटी सभ्यता में वो हड़प्पा था। और हड़प्पा कहाँ पर है? तो पाकिस्तान में है और पाकिस्तान में रावी नदी के तट पर है। ध्यान रखिएगा, इसे हड़प्पा सभ्यता इस वजह से भी कहा गया क्योंकि हड़प्पा जो है सबसे पहली बार खोजा गया सिंधु घाटी सभ्यता का पहला स्थल था। इसकी खोजकर्ता मैंने पहले भी बताया था दयाराम साहनी, 1921 में इसकी खोज किए थे। तो हड़प्पा में जो पाया गया था, मुख्य खोज क्या क्या किया गया, क्या मुख्य स्थल जो थे, मुख्य खोज क्या क्या था, उसे भी आप ध्यान रखिएगा। अन्नागार की प्राप्ति हड़प्पा से हुआ था। कांस्य दर्पण की प्राप्ति जो है हड़प्पा से हुआ था। श्रमिकों के लिए एक आवास बनाया गया था जिसे वर्तमान में कहा जाता है हाल बनाया गया था। श्रमिकों के लिए, जो श्रमिक होते थे उनके लिए एक बड़ा सा हाल बना दिया जाता था जिसमें वो काम करके सो जाते थे रात भर, ठीक है। अन्नागार, कांस्य दर्पण और श्रमिक आवास हड़प्पा से प्राप्त हुआ था। रावी नदी के तट पर सिंधु घाटी सभ्यता का पहला खोजा गया स्थल दयाराम साहनी के द्वारा इक्कीस में खोजा गया, ठीक। दूसरी बात करते हैं मोहनजोदड़ो की। तो मोहनजोदड़ो का अर्थ होता है मृतकों का टीला। ध्यान रखिएगा, मैं कई बार कहा हूं, मोहनजोदड़ो का अर्थ होता है मृतकों का टीला। यह जो है सिंधु नदी के किनारे स्थित है। मोहनजोदड़ो कहां पर स्थित है? पाकिस्तान में स्थित है। आगे बात करते हैं इसकी खोज जो है राखाल दास बनर्जी ने हड़प्पा के एक वर्ष बाद ही कर दिया था 1922 में। जॉन मार्शल के नेतृत्व में ये लोग कर रहे थे खोज। जॉन मार्शल उन्नीस उस समय के सबसे बड़े पुरातात्विक पुरातत्ववेत्ता थे, पुरातत्व विभाग के अध्यक्ष थे, ठीक है। मोहनजोदड़ो सिंधु नदी के किनारे पाकिस्तान में राखाल दास बनर्जी के द्वारा। और यहां पर क्या क्या प्राप्त हुआ है? विशाल स्नानागार की प्राप्ति हुई है। अर्थात विशाला विशाल स्नानागार का मतलब हुआ किसी प्रमुख त्योहार होता था, उस त्योहार पे जो है नगर के लोग बड़े से एक कुआं होता था, तालाब होता था, उसी तालाब में उतर करके नहाते थे। बगल में जो है रूम चेंज, कपड़ा चेंज करने वाला रूम होता था। तो विशाल स्नानागार की प्राप्ति जो है मोहनजोदड़ो से हुआ है। एक पुरोहित की मूर्ति मिली है, ऐसा माना जाता है उस समय पुरोहितों का वर्चस्व रहा होगा, तो पुरोहित की मूर्ति भी मोहनजोदड़ो से मिली है, ध्यान रखिएगा।
आगे महाविद्यालय, उस समय जो है पढ़ाई का एक बड़ा सा एरिया हुआ करता था, यूनिवर्सिटी भी मिली है, अर्थात नगर के लोग जो है पढ़ने के लिए कहाँ जाते थे, महाविद्यालय में जाते थे, ठीक है। तो महाविद्यालय की प्राप्ति भी कहाँ से हुई है, मोहनजोदड़ो से हुई है। अगर आपसे बात की जाए, एक इंपॉर्टेंट है नग्न मूर्ति, ठीक है, एक औरत है, एक औरत है वो नाच नाच रही है, इस तरीके से की हुई है, और वह जो है उसकी जो मूर्ति है वो नग्न नग्न अवस्था में मिली है। तो नग्न मूर्ति भी कहाँ से मिली है, मोहनजोदड़ो से मिली है, ठीक है। मोहनजोदड़ो सिंधु नदी के किनारे, राखाल दास बनर्जी 1922 में स्नानागार, पुरोहित की मूर्ति, महाविद्यालय और नग्न मूर्ति भी एक मिली है। आगे हम बात करते हैं लोथल की। तो लोथल जो है भगवा नदी के किनारे स्थित है। इसकी खोज किसने किया था, रंगनाथ राव ने किया था। और यह कब किया था, तो उन्नीस सौ सत्तावन में, बहुत बार नहीं पूछा जाता है। आप सभी लोग जानते हैं कि लोथल में जो है बंदरगाह प्राप्त हुआ था, तो एक बंदरगाह लोथल में प्राप्त हुआ था जहां पे जहाज आते थे उतरते थे। दूसरा है घोड़े की मूर्ति भी वहां से प्राप्त हुई थी। और तीसरा है हाथी के दांत। अगर हाथी के दांत प्राप्त हुए थे तो इसका मतलब वो लोग आभूषण से परिचित थे। आगे हम बात करते हैं कालीबंगा की, जो कि आप सभी लोग जानते हैं। कालीबंगा मैंने बताया था राजस्थान में स्थित है। कालीबंगा किस नदी के किनारे स्थित है, घग्गर नदी के किनारे स्थित है। इसकी खोज जो है अमलागंज अमलानंद घोष के द्वारा की जाती है। और यहाँ पर किस कौन कौन से साक्ष्य मिलते हैं वो जो कि इंपॉर्टेंट है, जूते हुए खेत मिलते हैं कालीबंगा से, काली रंग की चूड़ियां मिलती हैं कालीबंगा से, और भूकंप के साक्ष्य भी मिलते हैं। भूकंप के साक्ष्य का मतलब यह है कि यहाँ पर जो है कुछ कुछ घर ऐसे मिले हैं जो कि इस तरीके से, मतलब कि थोड़ा छिन्न भिन्न मिले हैं, इससे अंदाजा लगाया जाता है यहाँ पे भूकंप भी आता रहा होगा, ठीक। आगे हम बात करते हैं राखी गढ़ी की। राखी गढ़ी आप सभी लोग जानते हैं, राखी गढ़ी भी घग्गर नदी के किनारे स्थित है और इसकी खोज जो है सूरज भान जी ने किया था। और यह जो है भारत में स्थित सबसे बड़ा स्थल है। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि भारत में स्थित सबसे बड़ा स्थल, तो राखी गढ़ी, ठीक। आगे हम बात करते हैं चन्हूदड़ो। चन्हूदड़ो आप सभी लोग जानते हैं पाकिस्तान में स्थित है, सिंधु नदी के किनारे है। और इसकी खोज किसने किया था, मैके और मजूमदार ने किया था, मैके और मजूमदार ने किया था। और चन्हूदड़ो से क्या क्या प्राप्त हुआ था आप इसे ध्यान रखिएगा। चन्हूदड़ो से कंघा प्राप्त हुआ था, चन्हूदड़ो से लिपस्टिक प्राप्त हुआ था। लिपस्टिक मैंने इस वजह से लिख दिया है क्योंकि औरतें जो है जिस तरीके से आज की डेट में अपना सौंदर्य करती हैं, सौंदर्य मतलब इसी जिसे आप कहते हैं ब्यूटी पार्लर वाला जो सामान होता है, उस समय भी प्राप्त हुआ था। लिपस्टिक प्राप्त हुआ था, कंघा प्राप्त हुआ था और, और काफ़ी चीज़ें प्राप्त हुई थी, ठीक है। स्त्रियों के सौंदर्य के सामान भी वहां से मिले हैं। आगे हम बात करते हैं मनके का कारखाना। मनके का जो कारखाना होता था वह भी चन्हूदड़ो से प्राप्त हुआ है, ठीक है। आइए आगे हम बात करते हैं रोपड़। रोपड़ किस नदी के किनारे स्थित है? तो रोपड़ जो है सतलज नदी के किनारे स्थित है। इसके खोजकर्ता कौन है इसके बारे में जानकारी आपको जानने की आवश्यकता नहीं है। तांबे की कुल्हाड़ी रोपड़ से प्राप्त हुई है, बहुत ही ज्यादा बार पूछा गया है। तांबे की कुल्हाड़ी कहां से प्राप्त हुई है? तो रोपड़ से प्राप्त हुई है। आगे हम बात करते हैं सुतकोटदा। सुतकोटदा जो है सरस्वती नदी के किनारे स्थित है। किस नदी के किनारे? सरस्वती नदी के किनारे। और सुतकोटदा से क्या क्या प्राप्त हुए हैं? सुतकोटदा से जो है तराजू प्राप्त हुआ है, ठीक है। कलश सावधान की प्रथा। अब कलश सावधान क्या होता है मित्रों? का एक कलश रूपी संरचना होती थी, एक बड़ा सा कलश बनाया जाता था मिट्टी का और उसमें जो है शव को कफन में लपेट करके रख दिया जाता था मृत्यु होने के बाद, और उसे जो है मिट्टी के अंदर दबा दिया जाता था। तो कलश सावधान की प्रथा और जो तराजू होता है, तराजू कहाँ से प्राप्त हुआ है? सुतकोटदा से प्राप्त हुआ है, ठीक है। और सबसे बड़ी बात जो आपसे पूछा जाता है, जो हड़प्पा है, हड़प्पा में जो है शव को, जो शव होता था मृतक होने के बाद कोई व्यक्ति जब मर जाता है उसे शव कहा जाता है। तो हड़प्पा में जो शव था उस शव को क्या किया जाता था? उस शव को दफनाया जाता था, ठीक है। हड़प्पा में शव को दफनाना प्राप्त हुआ है। हड़प्पा में जितने भी शव प्राप्त हुए सब शव दफनाए गए हैं, लेकिन मोहनजोदड़ो में जितने भी शव प्राप्त हुए हैं वो शव जो है हड्डियां प्राप्त हुई हैं। अर्थात यहाँ पर एक अंदाजा लगाया गया है, यहाँ पर शव को जो है जलाने की व्यवस्था थी, ठीक है। शव को हड़प्पा में दफनाया जाता था और मोहनजोदड़ो में जला दिया जाता था, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं ये चीजें आपको स्पष्ट हो गई होंगी। अब हड़प्पा सिंधु घाटी सभ्यता के पतन के क्या कारण थे, दो तीन लाइन आपको जानना आवश्यक है। और हड़प्पा सभ्यता या सिंधु घाटी सभ्यता कैसी सभ्यता थी, जो विशेष बातें हैं उसे भी आपको जानना।
हम इसके आवश्यक।
पतन के कारण की बात करते हैं। कुछ लोगों ने इसका पतन जो है बाढ़ माना है, कुछ लोगों ने भूकंप माना है। सिंधु घाटी सभ्यता आपको जब प्राप्त हुई थी वह जो है मिट्टी के नीचे दबी हुई प्राप्त हुई थी। अर्थात एक ऐसी सभ्यता प्राचीन काल में थी जिस सभ्यता को कई कारण माने गए, कोई स्पेशल कारण नहीं, एक निश्चित कारण नहीं माना गया, विद्वानों में मतभेद है। कुछ लोगों ने बताया कि यह बाढ़ की वजह से समाप्त हुआ, कुछ लोगों ने बताया भूकंप की वजह से, कुछ लोगों ने बताया विदेशी आक्रमण की वजह से। तो किसने क्या कहा है वो चीज़ें आपके लिए इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले मैके और मार्शल, मैके और मार्शल महोदय ने इसे बताया था कि यह जो है बाढ़ के कारण यह सभ्यता तबाह हो गई, विनष्ट हो गई। व्हीलर और चाइल्ड महोदय, व्हीलर और चाइल्ड महोदय ने इसे कहा कि यह विदेशी आक्रमण के कारण समाप्त हो गया। किसके कारण? विदेशी आक्रमण के कारण समाप्त हो गया, व्हीलर और चाइल्ड महोदय ने कहा था। फेयर और सर्विस, फेयर अलग है, सर्विस महोदय अलग है, ये दोनों अलग अलग पुरातत्ववेत्ता थे। इन्होंने बताया है पारिस्थितिकी असंतुलन की वजह से यह सभ्यता समाप्त हो गई। पारिस्थितिकी असंतुलन का मतलब कोई ऐसा रोग शुरू हो गया होगा, जैसे वर्तमान में कोविड चल रहा है तो कोविड शुरू हो गया होगा, उस तरीके का रोग पेंडेमिक चल गया होगा जिससे पूरी सभ्यता समाप्त हो गई, ठीक है। महामारी पूरे विकराल तरीके से धारण कर ली, रोगग्रसित हो गए लोग। पारिस्थितिकी असंतुलन का मतलब यह भी हो सकता है ऑक्सीजन की कमी हो गई। पारिस्थितिकी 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 का मतलब होता है प्राकृतिक रूप से ईश्वर का उन पर जो है पाप आ गया, अर्थात ईश्वर के द्वारा प्राकृतिक रूप से समाप्त हो गए, ठीक है। इसे किसने कहा है? फेयर और सर्विस महोदय ने कहा है। मैके और मार्शल ने बाढ़ कहा है, चाइल्ड और व्हीलर ने विदेशी आक्रमण कहा है, फेयर एंड सर्विस ने पारिस्थितिकी असंतुलन कहा है, ठीक है। अब जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है वह आप ध्यान रखिएगा।
इस नगर की जो नगर योजना थी, नगर नियोजन था, वह जो है ग्रिड पद्धति पर आधारित था। अब ग्रिड पद्धति का मतलब क्या होता है, कई बार यह भी पूछा जाता है ग्रिड पद्धति किसे कहते हैं। ग्रिड पद्धति इसे कहते हैं जिस नगर में सड़कें सीधी और समानांतर होती हैं, सीधी और समान समांतर, और सड़कें एक दूसरे को समकोण पर काटती हैं, अर्थात इस तरीके की, ठीक है, इस तरीके से इधर से सड़क आए, इधर से सड़क आए, चौराहा, ठीक है, ये सड़कें सीधी और समानांतर होती थी, ये सीधे ये सड़कें एक दूसरे को समकोण पर काटती थी, इसे ही कहा जाता है ग्रिड पद्धति। वर्तमान में, वर्तमान के समय की अगर बात करूं, वर्तमान के समय में जो सबसे विकसित शहर होगा, विकसित शहर में जैसी जैसी व्यवस्थाएं होती हैं वैसी व्यवस्थाएं उस समय की सिंधु घाटी सभ्यता में रही होंगी। आगे हम बात करते हैं सिंधु घाटी सभ्यता में जो ईंटें पाई गई हैं, कई बार क्वेश्चन पूछा गया है ईंटों का अनुपात क्या रहा होगा। तो सिंधु घाटी सभ्यता में जो ईंटें पाई गई हैं चार अनुपाते दो अनुपाते एक के अनुपात में ईंटें पाई गई हैं, ठीक है। आगे बात किया जाए तो लगभग लगभग प्रत्येक घर में जो है शौचालय होता था। वर्तमान के समय में जो बहुत ही फेमस सिटी होगा उसी शहर में प्रत्येक घर में, चाहे छोटा घर हो चाहे बड़ा घर हो, उस समय शौचालय हुआ करता था, ठीक है। तो आप अंदाजा लगा सकते हो कि लोग कितने ज़्यादा सभ्य थे। आगे बात करते हैं, सामूहिक भवन भी मिला है, जहां पर लोग आम आदमी किसी शहर में जाते हैं, जैसे गांव से आप शहर जाते हैं तो वहां पर रहने के लिए आपको एक बड़ा सा मकान हाल मिल जाता है, जो कि लोग, बाहरी लोग, आम आदमी जाकर के काफ़ी मात्रा में वहाँ पे निवास कर सकते हैं, ठीक है। तो सामूहिक भवन भी वहाँ पे मिला है। आप चलते चलते थक गए हैं तो वहाँ पे आप आराम कर लीजिए, दूसरे दिन आप जाइए, ठीक है। आगे बात किया जाए तो दरवाज़ा जो है मुख्य सड़क पर नहीं खुलता था, जो दरवाज़ा हुआ करता था वो मुख्य सड़क के पीछे वाले सड़क पे खुलता था, ठीक है। यहाँ पर जो नालियाँ होती थी सीधी होती थी, नालियों के बीच बीच में गड्ढा होता था जिससे जो नालियों का कचरा हो वहाँ पे आके रुक जाए, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ सिंधु घाटी सभ्यता का पूरा निचोड़ आपको मैंने दिया है। इससे ज़्यादा UPPET, UPP और SSCGD में इससे ज़्यादा पढ़ने की कोई आवश्यकता नहीं है। जितना चीज़ें मैंने यहाँ पे बढ़ाया है, जितना चीज़ें मैंने आपको बताया है, बिल्कुल आप अगर इस बात को नोट कर लेते हैं तो एक भी पॉइंट आपको ज़्यादा पढ़ने की आवश्यकता नहीं होगी। यहीं से क्वेश्चन आपकी, आपके पेपर में छप जाएगा, ठीक है। अगर वीडियो आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करके हमारा मोटिवेशन करिएगा, क्योंकि मैंने वर्तमान में, मैं आपको बताता हूं, जितने जितनी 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 बार आपको ब्लैक बोर्ड, व्हाइट बोर्ड भरा हुआ नजर आ रहा है, इतनी बार मैंने इस गर्मी में मिटा करके दोबारा से लिखा है। इस वीडियो को आप भले ही 20 से 25 मिनट 30 मिनट में देख रहे हैं, लेकिन इस वीडियो को बनाने में मैंने एक घंटा खर्च किया है। तो एक घंटे का कीमत आप दे सकते हैं लाइक, शेयर और सब्सक्राइब के माध्यम से। बहुत बहुत धन्यवाद।